Kolkata case में आरोपी का होगा साइकोलॉजिकल टेस्ट, पीड़िता की डायरी भी सीबीआई को मिली। कोलकाता पहुंची सीएफएसएल की टीम। आरजीकर के पूर्व प्रिंसिपल संदीप घोष से आज फिर सीबीआई करेगी पूछताछ, सीबीआई ने पूछताछ के लिए बुलाया। कोलकाता दरिंदगी को लेकर आईएमए ने pm modi को लिखी चिट्ठी, उठाई डॉक्टर्स की सुरक्षा समेत 5 मांग। चिट्ठी में अस्पतालों को सेफ जोन घोषित करने की मांग, स्वास्थ्य मंत्रालय का आश्वासन, सुरक्षा के लिए बनेगी कमेटी। गृह मंत्रालय ने सभी राज्यों को जारी की एडवाइजरी, कानून व्यवस्था की रिपोर्ट केंद्र को भेजने का निर्देश। एमएचए का हर 2 घंटे में कानून व्यवस्था की रिपोर्ट भेजने का निर्देश, ईमेल, फैक्स, व्हाट्सएप के जरिए भेजनी होगी रिपोर्ट। पश्चिम बंगाल के हालात पर TV9 से बोले राज्यपाल सीवी आनंद बोस, राज्य में उल्टा पुल्टा राज, आरजीकर अस्पताल में गुंडा राज। राज्यपाल बोले, मुझे और जनता को सीबीआई पर विश्वास, इंतजार कीजिए, बेटी को मिलेगा न्याय। पश्चिम बंगाल में राष्ट्रपति शासन पर बोले राज्यपाल, ये संवैधानिक मामला, समय आने पर फैसला बताया जाएगा। कल गृह मंत्री से मिलेंगे राज्यपाल सीवी आनंद बोस, आरजीकर अस्पताल मामले में देंगे जानकारी। स्वास्थ्य मंत्री जेपी नड्डा से भी मुलाकात करेंगे राज्यपाल, बंगाल के हालात के बारे में देंगे जानकारी। आरजीकर मेडिकल कॉलेज के पास कोलकाता पुलिस ने लागू की बीएनएसएस की धारा 163, 5 से ज्यादा लोगों के जुटने पर पाबंदी। कोलकाता में डॉक्टरों के प्रदर्शन से स्वास्थ्य सेवाएं प्रभावित, डॉक्टरों ने हत्या के विरोध में किया प्रदर्शन। बेटी की हत्या को लेकर पिता का बड़ा दावा, बेटी की किसी दूसरी जगह पर हत्या कर शव सेमिनार हॉल में फेंका गया। एर्नाकुलम में डॉक्टरों का प्रदर्शन, कोलकाता मर्डर केस के विरोध में निकाला candle march. Kolkata doctor rape मामले में निर्भया की मां का बयान, बोली बच्ची को मिले इंसाफ। कोलकाता हत्याकांड को लेकर केंद्रीय मंत्री शोभा करंदलाजे ने सीएम ममता के इस्तीफे की मांग की है, कहा मामला बेहद दुखद है। सीताराम येचुरी ने डॉक्टर की हत्या की निंदा की, बोले ये बर्बरतापूर्ण कृत्य है, अपराधी को मिले सख्त सजा। कोलकाता केस को लेकर विशाखापट्टनम में सड़क पर उतरे डॉक्टर्स, कैंडल मार्च निकाल किया विरोध प्रदर्शन। जम्मू कश्मीर को लेकर आज BJP की बड़ी बैठक, पहले फेज के टिकट बंटवारे पर होगी चर्चा, जी किशन रेड्डी करेंगे अगुवाई। दिल्ली में BJP पदाधिकारियों की हुई बैठक, विनोद तावड़े सदस्यता अभियान के संयोजक और रेखा वर्मा को सह संयोजक बनाया गया। 1 सितंबर से शुरू होगा BJP का सदस्यता अभियान, 10 करोड़ से ज्यादा लोगों को BJP सदस्य बनाने का लक्ष्य। बैठक को लेकर BJP सांसद संबित पात्रा का बयान, कहा चुनाव प्रक्रिया, नियम और तकनीक पर हुई चर्चा। हरियाणा चुनाव से पहले जेजेपी को बड़ा झटका, 4 विधायकों ने दिया इस्तीफा, देवेंद्र बबली, अनूप धानक, ईश्वर सिंह, रामकरण काला का इस्तीफा। जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी के नेता चौधरी जुल्फिकार अली ने अमित शाह से की मुलाकात, BJP में होंगे शामिल।
अमित शाह से मुलाकात के बाद बोले चौधरी जुल्फिकार अली, कहा कि जल्द ही BJP में होऊंगा शामिल। सांसद गौरव गोगोई का बयान, वन नेशन वन इलेक्शन की बात करने वाले 4 राज्यों के चुनाव एक साथ क्यों नहीं कराते। गौरव गोगोई ने कहा कि अपनी सुविधा के हिसाब से चुनाव कराती है BJP, इसलिए महाराष्ट्र का चुनाव साथ नहीं करा रही। मूडा स्कैम केस में घिरे कर्नाटक सीएम सिद्धरमैया पर बोले शिवकुमार, किसी भी दबाव में नहीं आएंगे सिद्धरमैया। डीके शिवकुमार ने मामले को सिद्धरमैया के खिलाफ बताया साजिश, कहा कि पिछड़े वर्ग के सीएम बड़ी साजिश हो रही है। सीएम सिद्धरमैया पर मुकदमे की मंजूरी पर बोले मंत्री मधु बंगारप्पा, केंद्र के इशारे पर काम कर रहे हैं राज्यपाल।
सीएम सिद्धरमैया ने कहा, संविधान के मुताबिक काम करे राज्यपाल, ना कि bjp सरकार के प्रतिनिधि के तौर पर। सीएम सिद्धरमैया का बड़ा आरोप, कहा कि राज्यपाल के माध्यम से चुनी हुई सरकार गिराना चाहती है केंद्र सरकार। कर्नाटक के कलबुर्गी में कांग्रेस कार्यकर्ताओं का राज्यपाल के खिलाफ प्रोटेस्ट, सिद्धरमैया के खिलाफ मुकदमा चलाने की मंजूरी देने का जताया गया विरोध। कर्नाटक के मंत्री जी परमेश्वर ने कहा कि राज्यपाल अपनी शक्तियों का कर रहे दुरुपयोग। बिहार में भागलपुर सुल्तानगंज पुल गिरने पर सांसद पप्पू यादव का बयान, कहा पुल निर्माण कंपनी को फांसी पर चढ़ा देना चाहिए। पप्पू यादव की मांग, कहा कि 20 साल तक के पीडब्ल्यूडी और आरडब्ल्यूडी सेक्रेटरी के खिलाफ जो जांच है वो होनी चाहिए, निर्माण कंपनी के खिलाफ जाऊंगा कोर्ट। पप्पू यादव बोले, कंपनी को मिले सारे टेंडर रद्द होने चाहिए, निर्माण कंपनी के खिलाफ ईडी जांच करे। यूपी के सीएम योगी ने काशी विश्वनाथ और काल भैरव मंदिर में पूजा अर्चना की है। वाराणसी में अधिकारियों के साथ बैठक की है। सीएम योगी ने सड़क पर उतरकर वाराणसी में विकास कार्यों का जायजा लिया, परियोजनाओं को जल्द पूरा करने का निर्देश दिया गया। वाराणसी में सीएम योगी ने मारवाड़ी हिंदू अस्पताल में डायलिसिस यूनिट का उद्घाटन किया। इस दौरान योगी ने मरीजों से हालचाल भी जाना। ग्लोबल साउथ समिट में शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने नई शिक्षा नीति को लेकर चर्चा की है। दक्षिणी देशों के शिक्षा मंत्रियों से बात की है। धर्मेंद्र प्रधान बोले, शिक्षा सतत विकास और वैश्विक चुनौतियों से निपटने के लिए शक्तिशाली प्रेरक है। दिल्ली विद्युत बोर्ड के रिटायर्ड पेंशनर्स को बड़ी सौगात मिली है। अस्पतालों में मिलेगी कैशलेस सुविधा, आतिशी ने इस बारे में जानकारी दी। bjp सरकार ने 10 साल में 700 किलोमीटर नई मेट्रो लाइन बनाई है। केंद्रीय आवास मंत्री मनोहर लाल ने इस बारे में जानकारी दी। मनोहर लाल ने कहा कि देश के 21 शहरों में मेट्रो सेवाएं जारी हैं। 2014 से पहले मेट्रो केवल 5 शहरों में ही थी। हरियाणा में अपने पैतृक गांव पहुंचे विनेश फोगाट। बलाली में गांव वालों ने किया जोरदार स्वागत। विनेश ने हनुमान मंदिर में माथा टेका। विनेश फोगाट ने कुश्ती में वापसी के संकेत भी दिए। कहा, मेडल ना ला पाने का दर्द हमेशा रहेगा। डिस्क्वालीफाई होने के बाद लिया था संन्यास का फैसला। विनेश फोगाट के कुश्ती लड़ने पर बजरंग पुनिया का बड़ा बयान, कहा जब तक जिंदा है तब तक कुश्ती लड़ेंगे। सरकार के फैसले का मंत्री विश्वास ने किया है स्वागत। बोले, एमपी में मदरसे में दाखिला लेने के लिए बाध्य करने वालों पर होगी कार्रवाई।
हिजबुल्लाह का किरियत शमोना और बेत हिलेल बैरक पर विध्वंसक हमला, गोलाबारी में इसराइल को भारी नुकसान, वीडियो जारी। दक्षिणी लेबनान के कई इलाकों पर इसराइल का जबरदस्त हमला, हिजबुल्लाह के ठिकानों पर की गोलीबारी। वेस्ट बैंक के जनिन में इसराइल का घातक हमला, गोलाबारी में हमास के दो बड़े कमांडरों की मौत हुई। तेल अवीव में हिजबुल्लाह का रॉकेट से हमला, रॉकेट हमले में इमारत में आग लग गई, आग की खतरनाक लपटों से घिरी इमारत। इसराइल के तेल अवीव में सड़कों पर उतरे हजारों लोग, युद्ध विराम समझौते की मांग को लेकर किया प्रदर्शन। लंदन के समरसेट हाउस कल्चरल सेंटर में आग से अफरा तफरी, आग बुझाने में जुटे 70 से ज्यादा फाइटर। तूफान एर्नेस्टो ने बरमूडा में तेज हवाओं के साथ मचाई है तबाही, अटलांटिक महासागर में उठी 35 फीट ऊंची लहरें। सऊदी अरब में बाढ़ बारिश से हाहाकार, मक्का मदीना के पूर्वी क्षेत्र ताइफ में भारी तबाही, चारों तरफ पानी ही पानी।
Canada के मॉन्ट्रियल में बड़ी पाइपलाइन टूटने से बाढ़ जैसे हालात, मॉन्ट्रियल के पास से हटाए गए हजारों लोग। आज से 5 दिन के भारत दौरे पर नेपाल के विदेश मंत्री आरजू देउबा राणा द्विपक्षीय संबंधों को मजबूत करने पर चर्चा करेंगी। यूक्रेन पर घातक हमले की तैयारी में रूसी सेना, हमले के लिए कर रही युद्धाभ्यास, डमी पर लगा रही सटीक निशाना। रूस के कामचटका में 7.2 तीव्रता का भूकंप, भूकंप के बाद बढ़ा सुनामी का खतरा। कुर्स्क की जंग में रूस पर यूक्रेन का मैनपैड से हमला, अटैक में रूस का K-52 helicopter तबाह। रूस का दावा, एटमी युद्ध करवाना चाहता है यूक्रेन, कुर्स्क परमाणु प्लांट पर कर सकता है यूक्रेन हमला। रूसी सेना ने कुर्स्क के बड़े इलाके में फिर किया सरेंडर, सेम नदी के किनारे से अपनी सेना को पीछे हटाया। कुर्स्क में रूसी सेना का भीषण पलटवार, K-52 helicopter से किया विध्वंसक हमला। सुमी में रूसी सेना का विध्वंसक हमला, अटैक में यूक्रेन की आर्टिलरी यूनिट खत्म हुई। खैरसोन में रूसी सेना का MLRS से अटैक, यूक्रेनी कमांड पोस्ट पर की रॉकेट से बरसात, 9 सैनिकों की मौत। रूस का दावा, यूक्रेन ने ज़ेपोरिजिया न्यूक्लियर प्लांट के पास किया हमला, खतरे में न्यूक्लियर प्लांट। ज़ेपोरिजिया प्लांट के पास हमले के बाद IAEA का दावा, ड्रोन हमले से ज़ेपोरिजिया न्यूक्लियर प्लांट पर संकट। दिल्ली के वेस्ट विनोद नगर में मनीष सिसोदिया ने की पदयात्रा, लोगों से की मुलाकात, कहा मुझे जेल में रखने की BJP की साजिश फेल हुई। आज मैया सम्मान योजना का शुभारंभ करेंगे झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन, DBT के जरिए 1000 रुपए की भेजी जाएगी धनराशि। ओलंपिक में कांस्य पदक जीतने वाले यूपी के खिलाड़ियों को सम्मान, सीएम योगी ने ललित उपाध्याय और राजकुमार पाल को किया सम्मानित। मध्य प्रदेश के सीहोर में जनसंवाद कार्यक्रम में शामिल हुए केंद्रीय मंत्री शिवराज सिंह चौहान, कहा किसानों की भलाई हमारी प्राथमिकता। मध्य प्रदेश के बुधनी में शिवराज सिंह चौहान ने घायल महिला की मदद की, काफिले में मौजूद एम्बुलेंस से पहुंचवाया गया अस्पताल।
तमिलनाडु के कांचीपुरम में सीएम स्टालिन ने इंडस्ट्रियल हाउसिंग फैसिलिटी का उद्घाटन किया। 700 करोड़ की लागत से बना है ये project. Film the diary of West Bengal के एक सीन को लेकर विवाद है। इत्तेहाद बैनुल मजाहिब ने इस पर नाराजगी जताई है। महाराष्ट्र में मुख्यमंत्री लड़की बहन योजना पर बोले सीएम एकनाथ शिंदे, कहा कि माताओं और बहनों के लिए योजना है। 24 अगस्त को यूपी के प्रयागराज जाएंगे राहुल गांधी, संविधान सम्मान सम्मेलन में शामिल होंगे। मॉरिशस के प्रतिनिधिमंडल ने दिल्ली में उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ से मुलाकात की है। कई मुद्दों पर बातचीत हुई है। हरियाणा के हिसार में सीएम नायब सिंह सैनी ने जनसभा को संबोधित किया, कहा तीसरी बार मिलेगा जनता का आशीर्वाद। विधानसभा चुनाव पर बोले रणदीप सुरजेवाला, कहा कि हरियाणा से BJP की विदाई तय है। हरियाणा ने 10 साल घोर अन्याय सहा है। pm modi से मिले आंध्र प्रदेश के सीएम चंद्रबाबू नायडू, प्रदेश के लिए वित्तीय सहायता बढ़ाने की मांग की गई। पीएम से मुलाकात के बाद गृहमंत्री अमित शाह से मिले नायडू, आंध्र प्रदेश से जुड़े कई मुद्दों पर बात हुई है। मध्य प्रदेश में हाईवे और मुख्य मार्गों से हटाए जाएंगे आवारा पशु, 15 दिन में किया जाएगा शिफ्ट। TV9 Bharatvarsh की खबर का बड़ा असर हुआ। सीएम मोहन यादव ने 5 अफसरों की समिति को गठित किया। TV9 ने पशुओं से हादसों की खबर दिखाई थी। आज चेन्नई में समुद्री बचाव समन्वय केंद्र भवन का उद्घाटन करेंगे राजनाथ। समुद्र में फंसे नाविकों मछुआरों के लिए मदद होगी। वॉइस ऑफ ग्लोबल साउथ शिखर सम्मेलन में बोले जयशंकर, कहा बहुपक्षीय संस्थानों में सुधार की सख्त जरूरत है। कांग्रेस ने अभिषेक मनु सिंघवी को दी बड़ी जिम्मेदारी, लॉ, आरटीआई, मानवाधिकार विभाग का बनाया चेयरमैन। पैनल में सलमान खुर्शीद, विवेक तनखा भी शामिल। कोलकाता के बाद मुर्शिदाबाद के हॉस्टल में फार्मेसी के छात्र का शव मिलने के बाद हड़कंप, दावा कि पहले मारा फिर सीलिंग से लटका दिया। 22 अगस्त को होगी जेपीसी की पहली बैठक, वक्फ संशोधन विधेयक पर चर्चा होगी। उदयपुर में इंटरनेट बैन की बढ़ी समय सीमा, आज रात 10 बजे तक और निलंबित रहेगी इंटरनेट की सेवाएं। मुंबई के एसी लोकल बनी कुश्ती का अखाड़ा, यात्री ने टीसी के साथ मारपीट की वीडियो वायरल हुआ। यूपी में शिक्षक भर्ती मेरिट लिस्ट रद्द होने पर सीएम योगी की आज बड़ी बैठक, भर्ती प्रक्रिया को लेकर मंथन होगा। राहुल गांधी ने यूपी शिक्षक भर्ती मामले में योगी सरकार को घेरा है, बोले आरक्षण व्यवस्था से खिलवाड़ करने वाली सरकार को जवाब मिला। शिक्षक भर्ती को लेकर हाईकोर्ट के फैसले पर बोले संजय निषाद, सरकार अभ्यर्थियों के साथ खड़ी है, किसी के साथ अन्याय ना हो। ग्वालियर में बारिश में देखते ही देखते जमीन में समा गई कार, क्रेन की मदद से कार को बाहर निकाला गया। बिहार के मुजफ्फरपुर में रेपिस्ट के आरोपी पर पुलिस ने कार्रवाई की, आरोपी के घर चला बुलडोजर। हैदराबाद में तेज हवाओं के साथ हुई झमाझम बारिश, अगले 3 दिनों तक बारिश के आसार हैं। त्योहारों को लेकर हाई अलर्ट पर यूपी पुलिस, लखनऊ में लगाई धारा 163।